इना कि लोग कर रहे थे हैं और बैक्ट्रियल स्ट्रक्चर में हमने वह कर लिया था क्या कहता है लाइको कालेक्स कर लिया था और सेलव कर लिया था ठीक है और शेकर आता है cell membrane, next structure is cell membrane, ठीक है? नव, जो bacterial cell membrane का structure है, it is more or less similar to eukaryotic cell membrane, ठीक है? bacterial cell membrane का जो structure है, वो अगर आप देखेंगे, तो जैसा eukaryotes मतलब bacteria prokaryote है क्योंकि यहां well defined nucleus नहीं है तो bacterial cell membrane का structure is more or less similar to eukaryotic cell membrane तो रादन फस्वाट यह question भी आई हो है पाहले तो रादन structure of bacterial cell membrane structure of bacterial cell membrane is more or less similar to is more or less similar to eukaryotic cell membrane is more or less similar to eukaryotic cell membrane तो रादन गीजिए आप ये वाट्टरियल cell है ये तो रादन गीजिए अप ये ग्येट ग्येट है और यह हमारा उसका cell membrane है ठीक है इस cell wall and this is your cell membrane now what you will observe in case of some bacteria this cell membrane shows invagination or infolding मतलब क्या है यह membrane जो है it will so infolding like this अगे these infoldings are referred as mesozoom we call it mesozoom okay now mesozoom जो होता है वो बहुत सारे काम करता है bacterial cell next point के in case of some bacteria in case of some bacteria membrane source in folding membrane source in folding okay these in foldings are referred as in case of some bacteria membrane source membrane source in folding i-n-f-o-l-d-i-n-g in folding which is referred as which is referred as mesozoom which is referred as mesozoom mesozoom functions of mesozoom mesozoom functions of mesozoom कि मेर्जूम के क्या क्या काम है पहला काम देखो यह मालों मेंब्रेन है ठीक है आप यह मेंब्रेन जो है वो इंग फोल्डिंग सो कर रहा है तो यह सर्फेस एरिया बढ़ा ली घटा साफेस एरिया विल इंक्रीज प्रड़न फर्स प्रॉइंट तो यह एंप्रॉइंट जियों फैर तो यह एंप्रॉइंट ग्रीज टें सब्स्राफेस एड पहला काम तेखेए ठीक है ठीक है ना दूसरा कम आप सबुने एक टर्म सुनो होगा माइटो कॉंड्रिया कि समझ नहीं है मैं कहा रहा हूं कि ऐसे वायर लो आप जैसे यह मिम्ब्रेन है और यह मिम्ब्रेन ऐसे करके इंफोल्ड हो गया तो सर्फिस एरिया इसका बढ़ जाएगा ना तो यह किसका फांक्शन भी सर्फिस एरिया यह बढ़ा देता है पैला फॉक्ष्ण दूसरा फॉक्ष्ण है अपने माइटो कॉंड्रिय सुन आएट लगा माइटो अधुक्रिया काम लूग पावर हाउस अवस्यल कहते हैं कि यहां पर रेस्पिरेटरी एंजाइन सों रेस्पिरेशन के धुरूर्व में टो जो का माइटोकॉंड्रिया करता यू कृरियॉटिक सेल में वही काम मीजोजोम करता है बाक्टीरियल सेल में मतलब क्या हुआ? इनालोगस to mitochondria. एनालोगस का मतलब होता same function, different origin. काम हो ही है, बत इसका origin क्या है? वो different है. तो रहा हुआ है, second function लिखिये. इनालोगस to it is इनालोगस टू माइटो कॉंड्रिया ठीक है एनालोगस का मतला होता है सिम्लर फांक्शन डिफरेंट ओरीजिन ठीक है ना नेक्स फांक्शन अगर आपने कभी सेल डिवीजिन पढ़ा होगा तो इसमें अपने ऐसा पढ़ा होगा कि यह अगर सेल है यहां पैसे करें प्रूमोजूम आ जाते हैं तेरी इस से आपके स्पिंडल फाइबर अटाच हो जाता है ठीक है इसको पुल करेगा तो यह रिजल्टेंट क्या होगा यह जो है और अपने अपने तरफ मूब कर जाएंगे यहां पर यू करेवाटिक सेल में क्या है इस पिंडल फाइबर जो है वो डिन एक सेप्रेशन में हेल्प करता है ताकि वह डॉटर सेल में ट्रांसफर हो जाए लेकिन अगर आप ट्रियल सेल में देखेंगे जिसे मां अब यह गया का सलए ऐ और ये इसका डाने है है आप यह बैक्तिराल से डिवाइट कर रहा है जब यह करेगा तो इसका डाने अपना कॉपी बना लिया बी आने अपना कॉपी बना लिया है अब इसको सेपरेट करना है कि तो और इसके साथ हमारा जो बीए ने अटाच है तो भी अलग हो जाएगा That means it helps in separation of replicated DNA, during division in bacteria. मैंने क्या कहा कि जो यूकरियोटिक सेल है अगर आपने सेल डिविजन पढ़ा होगा तो यह जो क्रोमोजोंस है वैसे अरेंज हो जाते हैं और उससे आके क्या होगा की जैसे ये बनाएगा उससे आके मीजोजों अटाच हो जाएगा उसके बाद ये सब्सक्राइब करेगा तो यह को सेपरेट कर देगा हम कहते हैं इप सेपरेशन आफ रेपलिकेट डीने कि यह इप सेपरेशन आफ रेपलिकेटड डीने अफ दाइम बैक्टिरीन डिविजग रड़न एक्सपांक्षान लिए एट हैं सर्मी जोजोम इस अलरडी अटाच टू डिन लेकिन अटाच है ना यह अलग नहीं हुआ है ना भाई अटाच ही हुआ ना जब तक यह लॉंग रिट नहीं होगा तो सेपरेशन कैसे होगा अटाच होने से क्या हो जाता है अटाच विल नुट लिट अटि अलिस देरेश इलांगेशन इस इपाब गया लेकिन जब तक बूस दूर नहीं जाए उससे तो अलग कैसे होगा प्रड़ंग इट हैं सेपरेशन ओप अग्या प्रप्लिकेट एक डी इने अटिए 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 अट कि अब दिखो एक और फंक्षान इसका अब इस सेल को डिवाइट करना है कि करना है तो क्या करेगा इस वाल को अंदर की तरब कीचेगा आपको ऐसा स्ट्रक्चर दिखिएगा और फिर यह कीचे इन दोनों को इसे सेपरेट कर देगा तो जब तर इसको पुल नहीं करेगा तो क्रॉस्वल फॉर्मिशन नहीं होगा तरड़न नेक्स संसे लिके okay, mesosome, mesosome helps in formation of crosswall, mesosome helps in formation of crosswall, cross wall at the time of division, at the time of division, अगरिसको बनानाज जल्दी से बना लिए। अभिक है जूए। है। आगहिए?। आगहिए। आगहिए।। आगहिए। आगहिए। एक्याग। टैगहिए?। अब हमारा जो अगला स्ट्रक्चेर आता है हमेशा नहीं होता है जब सको सेपरेट होना है तब अटाइच होता है ठीक है नेक्स्ट हमारा स्टक्चर आता सार्फेस अपेंडिजेश नेक्स सब्सक्राइब तो मैंने आपको इसमें दो चीज बताया था पहला मैंने आपको बताया था फ्लाजला और दूसरा मैंने आपको बताया था पिलाई और फर्स्ट आई। फ्लाजला था के थैंकनह स्टेश प्लाजला Is there like out休rit present on a bacterial cell surface ya like out put their bacterial cell surface a present है तिगे इस इटेंशन अप्लाज मेंब्रेन ओके अने तेटेंशन लोको मोशन मुवमेंट में होता है और यह एक स्टेशल टाइप के पूटीन का मना होता है तैस्ट इस रिफर आस फ्लाजली अ क्या है और यह कोई जरूरी नहीं है की हर मेंट के पास उप्लाजला हो इसको है तो शूट के स्लाजला तो परने कहा है इस अ है क्वे क्वेंट स्टेशल ऑसे नहीं है अजितør प्लाजमेंट सब्सक्री आर देंद हमागों and made up of the special type of protein known as flagelline and it is not necessary that it is not necessary that every bacteria should produce flagella it is here like out group क्यों वोइस क्लियर नहीं आ रही है वोइस क्लियर नहीं है एक बोल रहा है कोई नहीं है सब तो बाकि बोल रहा है I don't know it is here like out group it is here like out group present on bacterial cell surface present on bacterial cell surface it is extension of plasma membrane it is extension of plasma membrane you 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 present on plasma extension of plasma membrane made up of made up of special type of protein made up of special type of protein known as flagelline known as flagelline made up of special type of protein known as flagelline it helps in locomotion it helps in locomotion it helps in locomotion or next one important is a question we have why you gonna it is not necessary that it is not necessary that every bacteria it is not necessary that every bacteria should possess a flagella or and and इस नुटनेसेसरी ड़ा एंवरी बैक्टीरिया सूट पजसे फ्लजला था कि अध़ा कि इस नुटनेसेसरी टक तुर्फ लाजला पूटीमि इस प्रेजिट अंली इन प्लमन्ट और इंका मिली में इस फिलमेंट वनाता है फ्लाजलीन लेकिन लोग कहते हैं कि फ्लामेंट का में भी स्रक्ट्टर आपको में पता हुआ ठीक है ना नेक्स्ट है नेक्स फॉइंट लिए हम बाक्टिरिया को डिफ्रेंट टाइस में डिवेट करते हैं ठीक है ऑन दा बेसिस आप कि वैजर फ्लाजला इस प्रेसेंट और आप्सट करते हैं और बेसिस और आपसंस अफ्लाजला ठीक है और नंबर पॉजीशन ऑफ लाजला कि इसमें नहीं होता है यार मैं फिर से बोल रहा हूं आप लोग को जहां पर एक्जांपल की जोड़त होगी मैं खुद बताऊंगा आप ज्यादा आतूर मत होईए आपको जो रिक्वाइड होगा ताट विल भी डिलिवर्ट टिए तो आप उस चीज के लिए व्यकुल मत होई है कहां पर नहीं जहां पर पर कि ज़्यांपल की जोड़त हो कि मैं खुद बताऊंगा एंगर आपको अपने मर्जी से एक्जांपल याद करना है तो आप जिदना याद कर सकते हैं घीजिए आपकी मर्जी मैं आपके दिम नेसेसरी आविल नाट गिल एक्साम्पल तो यह क्लियर रखना में पहले ही बोलाओं यह आपकी मर्जी है आपको दिमाग में इतना पूड़ा जमा कर सकते हैं मैं उसमें कुछ नहीं कर सकता लेकिन मैं वहीं एक्जाम्पल बताऊंगा जहां पर आपको रिक्वार्ड है क्लि transition of life, pradham, bacteria is divided in two difficult types. Bacteria is divided divided into different types on the basis of number and position of flagella and presence or absence of flagella 1st is A tricus 1st is A tricus A tricus का मतलब होता है without flagella without flagella राक्टीरिया इस विदाउट फ्लाजुला ठीक है? ठीक है? ठीक है? सेक्ट हमारा था मोनोट्रीकस सेक्ट हमारा था मोनोट्रीकस सिंगल फ्लाजला आट वन एंड सिंगल फ्लाजला आट वन एंड ठीक है? इसरा आथा है एंफित्रीकस सिंगल फ्लाजला आट वोथ हैंड्स ठीक है? ठीक है? तीसरा आथा है लोफो ट्रीकस्ट ग्रूप फ्लाजला आट वन एंड्स ठीक है? एक तरफ फ्लाजला का ग्रूप रहेगा बहुत जा लिखा हुआ है रहे हैंड्स यह पिखिए फ्लाजला लीखहु हैь रहे हैंड है, रहे हैं जुइक बहुत रहे group of flagella at both end okay last peritricus flagella all over the bacterial cell surface flagella all over the bacterial cell surface okay sabka chali now next setting structure of flagella next setting is structure of bacterial flagella structure of bacterial flagella okay bacteria flagella structure to be team part to be okay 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 basal basal body basal body basal body basal body hook and filament basal body is the most complex part of flagella it is it is most complex part of flagella and if you look at gram negative bacteria it consists of four different rings between and these are the four different rings which is present in the ring ring, P ring, s ring and m ring Are you ready to interpret this? which is present in basal body of gram-negative bacteria याद रखिएगा, gram-positive bacteria में L और P ring absent होता भी लिखवा दूँगा पहले समाई लो gram-positive में ये तो no ring absent होता हुपरा हुपा, सिर्फ S और M ring होता बहुत पहले question आया हुआ अब नहीं आता है, लेकिन फिर भी आपको पता होना चाहिए, जो इन rings को जॉइन करना, this is referred as rod, तो ये पूरा structure जो है आपका क्या है, बसल बॉड़ी इस यो बसल बॉड़ी बसल बॉड़ी वो पॉइंट है जहां से फ्लाजला ओरिजनेट करेगा, ठीक है इस पॉइंट from where flasla always gets, then we have hook this is your hook hook जो structure it connects this basal body with filament hook का क्या है, basal body को filament से अटाच कराएग, ठीक है and then we have filament ठीक है this is your filament which is responsible for actual locomotion जो actual movement होता है that is because of this filament ठीक है, ठीक है लगक लीकन치가 खेवारिब 하면 नेश बेस भी अ फेरोड भी झाल झाल व बले खेवार ब्यार कि अरल прाज़ळख को इन धना ह? the most complex part of flagella it is most complex part of flagella from where flagella originates from where flagella originates in case of gram-negative bacteria in case of gram-negative bacteria it consists of it consists of four different rings it consists of four different rings that is L, P, S and M that is L, P, S and M whereas in case of gram-positive bacteria whereas in case of gram-positive bacteria only S and M ring is present only S and M ring is present and 2 the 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 it is the structure which connects it is the structure which connects basal body with filament basal body with filament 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 is the structure filament is the structure which is responsible for which is responsible for actual locomotion filament is the structure which is responsible for actual locomotion is the structure which is the structure of the structure पानी के साथ बैढ़ जाएंगे ग्लाइडिंग मुवमेंट पानी जिदर जाया का प्लांक टॉनिक होंगे टिक है कि या मुवी नहीं करेंगे क्या पर रख़ड़ को कि वें गया सब का चले नेक्स्ट इस पिलाई चले इस पिलाई ये खिज प्लाई ये जो अ है इस उडाल है क्या थे अृट ऑऊट्ट पिलाई से लाई को एगार आपर प्रिजाया है में एक से बना घुटा प्रोटीन करता है ना पिलाई को अमनों डो थो तैप में डिवैंट करते हैं अंड़ बेसिस इस अपाइब कारव करो एक होता है हमारा सेक्स पिलाई सेक्स पिलाई जो होता है एग हें देहल एक बाक्टिरियल कोंजूगेशिटर्चिन इसका काम क्या है इट हेल्प्स इन बाक्टीरियल कॉंजुगेशन मतलब क्या है यह पढ़ेंगे एट टॉपिक है आगे जैसे माले यह दो वाक्टीरिया है अभी इस वाक्टीरिया को इसको अपना DNA देना है ठीक है तो क्या होगा दोनों के वीचिन में एक ट्यूग लाइक स इस होंगा इस सेक्स प्लाई तो इसके एल्प से इसका DNA इसमें ट्रांसफर हो जाएगा आपको आपको आगे बताएंगे इसी चाप्टर में पाठ है ना पहला प्लाई हो गया सिक्स प्लाई विचल सिंपाक्टियल कॉंजूगेशन टीक है बाइल्पिंग इंफॉमेशन औ इसको हम लोग एक और नाम से जानते हैं and that is referred as Fimbria we also call it Fimbria इसका काम क्या है it helps in attachment to substratum मतलम क्या हुआ जैसे माल लो यह हाथ इस पे बैक्टीरिया है इससे अटाच होने में यह help करेगा यह substratum हो गया Fimbria will help in attachment to the substratum कि एगा, घ्रॉम एगा, झैकने, तरॉम ध्याव, इस समाल हेलाइbbe, ऑगा, तॉम, हेलाइसादीं, नच्यावँ पूर्वाफ ब्सक्केशा, अम्पालों दॉम्हा, यां वनतलों हो, ब्सक्णिखना इंगारो रगार्वू कॉर समारला इंगा, ब बाक्टिरीयि तायसर्फस इसमेद अपफ बस्पेसल था प्रोटी थी ये ये आपफ शेसल थाप प्रोटी फिरी ये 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 नेडिमिक्स प्रफॉजडें लिक्तपाँ प्रफॉजदमों सेचिय काइब एट्युजड़ पार्फॉटवाइब कि अपने इफॉड़ारिंट ट्रफॉड़ा है depending upon function performed by it it is divided into two different types first sex pili first item sex pili it helps in bacterial conjugation it helps in bacterial conjugation by helping in formation of it helps in bacterial conjugation by helping in formation of conjugation tube conjugation tube second is vegetative pili also known as fimbria also known as fimbria it helps in it helps in attachment to substratum it helps in attachment to substratum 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 it helps in attachment to substratum substratum next setting is bacterial cytoplasm next setting is bacterial cytoplasm okay sir function of sex pili is conjugation and fimbria is attachment so how they can so how they can so how they can how they can include in pili pili a structure the name of the name of the work system two types do okay structure the origins the two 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 three two three origin same है दोनों का, structure दोनों का same है, हाँ function is different, नहीं मुझे chat करने का कोई सौभ नहीं है, ठीक है, ना, मैं दो mobile से बढ़ा रहा हूँ, एक mobile में देखते रहा हूँ, आपके doubt और दूसरे से वो back camera से चल रहा है, तो मेरे को इधर-इधर ध्यान रखना पड़ता है, को इंडिस हो जा next, bacterial cytoplasm, now, अब यहां भी बहुत important चीज आपको समझना है, sir, he mean to say, आप चेक कर सकते हो message, यार मैं चेक करने जाओंगा, तो अफिर और टाइम भरबाद होगा, ठीक है, okay, bacterial cytoplasm, ऐसे ही online में मुझे तो नहीं आता, मुझे तो नहीं आता, आपको आता होगा साय, मजबूरी है, ठीक है, जब आपके चेहरे नहीं दिखते हैं, मुझे यह नहीं समझना आता है, जब पर मैं चेहरे नहीं देखते हैं, कि बच्चे समझ रहे कि नहीं समझ रहे कि नहीं समझ अगर आप यू करिया और इक सेल को देखोगे अगर आप किसी यू करियाटिक सेल को देखो जैसे हमारा सेल हो गया किसी प्लांट का सेल देखोगे जैसे माल वह सेल कि इसके अंदर जो साइटोप्लाज में वह सेल के अंदर मूब करता है इस मुवमेंट को हम लोग कहते हैं साइक्लोसिस का मतलब होता है मूवमेंट आप साइटोप्लाज्म इसन निवेंट करने मुवमेंट आप अप इस मुमेंट आप सेढ़ को देखोगे ए इसमुवमेंट आप आपक को साइटोप्लाजम जो खिकड होगे बैटि आफिकरश्याओ आप Cytoplasma Bacteria Cytoplasma Bacteria Do not So Cyclosis Do not So Cyclosis That is That is Movement of Cytoplasma Within the cell Movement of Cytoplasma Within the cell Next point Cytoplasma I have a structure Likha Nucleoid Geno4 Prochromosome In CPL Nucleus Nucleus Prochariot Define Nucleus Nucleus Genetic material Nucleus Naked Naked The genetic material In bacteria Naked That is DNA is not protected by Or covered by Nuclear Invella And that is referred as Nuclear That is why we call it Nucleus Or we also call it Geno4 Prochromosome Or NCP Nucleus Right on In bacteria In bacteria Genetic material is Genetic material is Genetic material is Double stranded Circular DNA Double stranded Circular DNA Matlab Kya huwa Dwo strands Hoongay Dwo strands Hoongay Dwo strands Or Circular Hoongay Dwo strand Or dwoosra strand So it is Double stranded Circular DNA Which is Not covered by Which is Not Covered by Nuclear Invella It is Not covered by Nuclear Hello Here Either Whether यहां पर नहीं होता है, not covered by nuclear envelop, लिख लिए, and known as nucleoid, known as nucleoid और बाकी जो नाम में आपको लिख पाचिए, known as nucleoid, किक है, ना, अगला पांट, बहुत इंपॉर्टन पांट, अभी हम अपने DNA का स्ट्ट्चर तो 12, बाय मॉलक्यूल में आप पढ़ो गे से, विजिलोजी वेले पा कुमार मनीज, दोक्र कुमार मनीज, लेकिन यहां पे, हम थोड़ा बैक्रिया का DNA, तो DNA जो होता है, इसके इसके इंदे जो DNA है, ऐसा नहीं होता है, कि यह स्काटएड होता है, it is not scattered, ठीक है, it is packaged, ठीक है, इसका पाकेजीं होता है, and that packaging is done with the help of polyamines, ठीक है, प्रढ़न, in bacterial cell, कौन सा last point, यार मेरे को याद नहीं रहता है, मैं कोई देखके तो नहीं पढ़ा रहता है, को लास्ट क्या है, मुझे याद नहीं रहता है, मैं फ्लू में बोलता रहता हूँ, मैंने यह कहा, कि जो बाक्टरियल डीने सेटोप्लास्म में होता है, वो स्कार्ट नहीं होता है, मतलब इस फैला हूआ होगा, वो पाकेज़ोगा, और जो पाकेजीं होता है, it is with the help of polyamines, उसको पाकेज करने में हेल्प करता है, इस DNA जो है, पाकेजिंग अफ आसिडिक डीने, बाकी पाकेजिंग अफ डीने अमनों डीटेल वे पढ़ेंगे इन प्लास्ट्वल, नुकलोईड का मतलब होता है यासिका, कि ऐसा डीने, ऐसा जेनेटिक मेटरियल, जिसको कोई प्रोटेक्टिव कावरिंग नहीं है, जिसको नुकलोई नहीं किया हुआ है, तो बैक्टरियल डीने जो होता है वो नेकेड होता है, उसको अम लोग नुकलोईड कहते है, औरे भाई साब, रिया देखो अभी आरम, नॉन हिस्टोन प्रोटेन, हिस्टोन बाताया है निये, तो मैं क्यों वर्ड यूस करों नॉन हिस्टोन प्रोटे तुरा दन, नीस्टोन लहे। P-O-L-Y A-M-I-N-E-S P-O-L-Y A-M-I-N-E-S Polyamines which is basic in nature तो आज हम लोग निक्लोएट में रुखते हैं फिर नेफ्स ट्लास में ये इस सेल स्ट्क्चर खतम होगे आगे पर जाएंगे हम लोग ठेंक्यू पढ़ाई करो अच्छे से दियान रोको अपना झाल